सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए।
Hello guys, welcome to my YouTube channel Tarannum Zia. देखिए गाइस, आज मैं ये noori scarf बना रही हूँ। noori scarf के लिए काफ़ी कमेंट्स मुझे आ रहे थे। देखिए एक noori scarf मैंने ये बनाया है। ये आगे का हिस्सा हमारा आएगा, ये पोर्शन जो है अगला वाला है, और इसमें ये अलग से बुना जाता है। इसका तिकोनी जो होती है ये जो इसमें यहाँ पर ये ज्वाइंट होगी, इस जगह पर ये ज्वाइंट हो जाती है यहाँ इस तरह से। देखिए ये वाला मैं बना रही हूँ। देखिए आपने क्या करना है, ये करीब तीन साल तक के बच्चे को आराम से ये वाला noori scarf आएगा। देखिए इसकी लंबाई कितनी मैंने रखी है, छः इंच। देखिए छः इंच की ये पट्टी मैंने एक बना ली है। पहले आप छः इंच तक एक पट्टी बुन लेंगे। जो भी डिज़ाइन आपने डालना हो उस डिज़ाइन को आप इसमें डाल लेंगे। वैसे मैं ये वाला डिज़ाइन भी आपको दिखा दूँगी किस तरह से ये डिज़ाइन बनाया गया है। देखिए गाइस, छः सात फंदों में मैं आपको ये डिज़ाइन बता रही हूँ। देखिए इसमें क्या करना है, फर्स्ट फंदा लिया हमने, दूसरा कलर लगाया इसमें, एक बार बुना इस फंदे को, फिर ऊन को आगे लिया, फिर से इस फंदे को बुना। एक फंदे में ये तीन फंदे हमने बना लेने हैं। फिर ये एक फंदा हमने बिना बुना उतार देना है। फिर से ये इसी तरह से बनाना है, एक फंदा बुना, ऊन को आगे लिया, फिर से इसी फंदे को बुना। एक फंदे से तीन तीन फंदे बनाने हैं। देखिए फिर से एक फंदा बिना बुना उतार दिया। एक कलर में बनाना चाहें तब भी ये ऐसे ही बनेगा, बस दूसरा कलर ना लगाएं इसमें। देखिए तीन फंदे बना लिए, एक फंदा बिना बुना उतार दिया हमने, एक फंदा बुना, ऊन को अपने आगे लिया, फिर से इस फंदे को बुना के तीन फंदे हमारे ये बन गए। अब देखिए उल्टी सिलाई पर हमें क्या करना है, इन फंदों को हमने सीधा बुनना है। उल्टी सिलाई पर भी इन फंदों को तीनों को एक साथ लेंगे और तीनों को एक साथ बुनकर एक फंदा हम ये बना लेंगे। ऊन को आगे ही रखना है। फिर इस फंदे को हम बिना बुना उतार देंगे, जो बिना बुना उतारा था हमने फर्स्ट रो पर। देखिए फिर से इन तीनों फंदों को एक साथ लिया हमने, ये बुन दिया, फिर ये फंदा उतारा। इस ऊन को इधर सामने ही रखना है, इसको पीछे नहीं लाना है। देखिए फिर से ये तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं, तीनों को एक साथ बुना, फिर ये फंदा बिना बुना उतार दिया हमने। फिर ये हमारे यहाँ पर तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ बुनना है। ये लीजिए हमारा ये वाला डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। बस अब क्या करना है, इस फंद इसको हमने क्रीम कलर से इन फंदों को सीधा बना देना है, सबको सीधा बुन देना है। सीधी रो है हमारी थर्ड रो पर। देखिए सारे फंदे हमने सीधे बुन देने हैं। इसके बाद एक सिलाई हमारी फिर उल्टी है तो उल्टी ही बनाएंगे उसको। अब देखिए रो फोर आई है, रो फोर पर उल्टी है हमारी सिलाई, तो उल्टे ही फंदे सब बना देंगे हम। हर रो फाइव पर ये डिज़ाइन बनेगा। रो फोर का ये डिज़ाइन है और बहुत इजी है। ये देखिए बस फिर अब देखिए क्या करना है हमने। अब हमने इस वाले फंदे पर ये तीन फंदे लिए थे, बस अब आपने ये देखना है जब आप दूसरा डिज़ाइन बनाएंगी तो इस वाले फंदे पर बनेगा जो हमने बिना बुना उतारा था। अब की बार ये वाला फंदा हमारा बिना बुना उतरेगा और इस फंदे पर ये डिज़ाइन बनेगा। बस इतना ध्यान रखना है कि अगला डिज़ाइन उस फंदे पर बनेगा जो बिना बुना उतरेगा। देखिए इस तरह से ये वाला फंदा अब हम बिना बुना उतार देंगे। देखिए इस पर ये डिज़ाइन है और इस ये वाले को बुनेंगे, एक बुना उनको आगे लिया, इस तरह से। बस इस तरह से आपने ये बनाना है डिज़ाइन। एक बार एक फंदे पर बनेगा, एक बार एक फंदे पर। चार फंदों चार रो का ये डिज़ाइन है। चलिए अब मैं आपको ये वाली रो दिखा ये दिखाऊंगी कि अब हमें इसमें क्या करना है। यहाँ पर जो ये फंदे हमारे घटेंगे ये यहाँ पर जब आपकी ये पट्टी रेडी हो जाएगी, अगर बड़ा बनाना है तो इस पट्टी को आपने और ज़्यादा बुन लेना है। अब चाहे तो आप ये डिज़ाइन पूरी इस पट्टी में डाल लें या फिर थोड़ा सा डालें जिस तरह से मैंने डाला है। फिर मैंने ये दो दो सिलाइयाँ दोनों कलर की की है। अब देखिए हमें हमारे ये अस्सी फंदे हैं, अस्सी फंदों का फंदे ये मैंने डाले हैं इस कैप में। अब अस्सी फंदों में हम दस फंदे इधर रखेंगे और दस फंदे हम लास्ट में रखेंगे और बीच में बीस बीस फंदे हम रखेंगे। तो इस हिसाब से इन फंदों को बांटना है। तो देखिए किस तरह से ये बनेगा। अब इन वाली सिलाइयों को हम सबको उल्टा उल्टा बुनेंगे दोनों साइड से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदे हमने ये बुन लिए। अब आठ में हमें क्या करना है, ये तीन फंदे हमने अब ये रखने हैं, तीन फंदे जो है ये वाले अब इन तीन फंदों में एक फंदा ये इधर है और एक इधर है। अब इस बीच के फंदे को हम सेंटर बनाएंगे, ये वाला। तो देखिए पहले हम इस फंदे को, इस ऊन को पीछे पहुंचाएंगे क्योंकि ये वाले फंदे सीधे बुनने हैं हमने। इस एक फंदे को इस पर उतारा और इस दूसरे फंदे को हम बीच वाले फंदे को इस सिलाई पर लेंगे, किसी तीसरी सिलाई पर, और इस फंदे को इधर, इस वाले फंदे को भी इधर ले लेंगे और इस फंदे को हम यहाँ डालेंगे। जिस तरह से हम वी गला बनाते हैं उसी तरह से वी गले वाली पट्टी हमने बनानी है। देखिए गाइस, ये मैंने आठ नहीं नौ फंदे कर दिए हैं इधर। और मैं आपको एक बात और बताऊं, आपको बिल्कुल परेशानी नहीं आएगी इन फंदों को बांटने में। जब आप अस्सी फंदों का कैप बनाएं तो उसमें आप चौरासी फंदे कर लें, चार फंदे सेंटर के अलग से ही बना लें। अब देखिए नौ फंदे मैंने इधर रखे हैं। अब मैं एक फंदा इस सिलाई पर बिना बुना उतार दूंगी और इस बीच के फंदे को जो हमें ये सेंटर का बनाना है, इस फंदे को इस सिलाई पर लेकर ये दूसरा एक फंदा इधर से इस सिलाई पर और ले लूँगी और ये वाला फंदा यहाँ पीछे कर देंगे इन दोनों से। अब इन दोनों फंदों को भी इस सिलाई पर उतारेंगे, एकदम वी गले जैसा ये बनेगा। इस ऊन को आगे पहुंचाकर इन तीनों फंदों को हम सीधा बुनेंगे, नीचे की साइड से बुनना है इसको। देखिए बहुत ही खूबसूरत सी फिर ये यहाँ पर वी गले जैसी फली आएगी, जिस तरह से हम वी गले को घटाते हैं। अब देखिए इस ऊन को आगे लाएंगे। अब हम इधर ये फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। अब देखिए सत्रह फंदे हमने यहाँ पर ये बीच में बुन दिए हैं। अब फिर से एक फंदा हम ऊन को पीछे पहुँचा देंगे, एक फंदा इस सिलाई पर लेंगे जिस तरह से अभी पीछे हमने किया है। चार सेंटर हमारे ये बनने हैं। देखिए ये बीच का सेंटर का फंदा रखेंगे हम और एक फंदा हम ये इधर से लेंगे और इस फंदे को हम पीछे कर देंगे इन दोनों से, और फिर इन दोनों फंदों को इस सिलाई पर उतार देंगे और ऊन को यहीं आगे रखना है और नीचे से यहाँ से लेंगे, यहाँ से नहीं डालेंगे इस सिलाई को, यहाँ से यहाँ से लेंगे, जिससे कि हमारी ये फली बहुत ही खूबसूरत सी बनकर आए। जो हमारा मेन सेंटर है, चार सेंटर हमारे ये रहेंगे। देखिए इस तरह से। अब फिर से हम उनको आगे लाएंगे, फिर से हम सत्रह फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह।
बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। सत्रह फंदे फिर बुन लिए हमने। फिर से उनको पीछे पहुंचाएंगे, इस एक फंदे को इधर उतार देंगे। ये बीच का सेंटर का है, अब ये तीसरा सेंटर आया है हमारा यहाँ पर, और एक फंदा इधर से लेंगे और इस वाले फंदे को सेंटर के नीचे करेंगे और इन दोनों फंदों को इस सिलाई पर उतार लेंगे। एक, दो, तीनों फंदों को फिर से एक साथ सीधा बुनेंगे। ये सीधा बुन दिया, फिर से उनको आगे लिया, फिर से बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। अब देखिए, अब ये फिर से ये सेंटर वाला फंदा लेंगे हम, एक फंदा इधर से लेंगे, एक ही बीच का सेंटर का है, चौथा सेंटर है हमारा, लास्ट सेंटर है। बस चार सेंटर रखेंगे हम। आप चार फंदे फालतू रखें, इसमें चौरासी फंदे रखेंगे तो दस दस साइड में ले लेंगे और बीस बीस फंदे आप बीच में ले आएंगे, और चार फंदे ये सेंटर के रहेंगे तो एक एक फंदा इधर से लेकर और एक इधर से लेकर आप आराम से घटाते रहोगे। ये देखिए, अब ये बाकी के बचे फंदे हम, ये नौ फंदे हम बुन देंगे। आपको ये सबसे आसान तरीका बताया है मैंने कि आपको बांटने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। जितने भी फंदे आप रखें, अगर बड़, बड़ा बना रहे हो क्या पर नब्बे फंदे रख रहे हो तो उसमें चार फंदे सेंटर के आप अलग से रख लो, आपको बिल्कुल मुश्किल नहीं आएगी। अब देखिए पूरी ये उल्टी रो में उल्टी बना दूँ, उसके बाद दिखाती हूँ। सीधी रो पर ही हमारा ये सेंटर वाले फंदे बनेंगे, उल्टी रो हमारी पूरी उल्टी ही कंप्लीट होगी। देखिए ये आठ फंदे में फिर बुन लाइन सीधी सिलाई पर। अब दोनों तरफ से उल्टी उल्टी सिलाइयाँ चलेंगी। आठ फंदे मैंने बुन लिए, एक फंदा यहाँ पर मैंने बिना बुना छोड़ा है क्योंकि अब हमें फिर सेंटर आया है हमारा। ये फंदा इस सिलाई पर लिया, इस बीच के फंदे को सेंटर वाले को इस पर लिया, एक फंदा हमें दूसरी साइड से लेना है, ये वाला फंदा इस सिलाई पर। अब पहले हम इस वाले फंदे को अपने नीचे करेंगे, इस सेंटर वाला फंदा जो है। अब इन दोनों फंदों को आगे कर देंगे। एक फंदा इधर से लेते रहेंगे, एक इधर से, ये बीच का फंदा लेकर साथ में तीनों को एक साथ बुन देंगे तो एक एक फंदा इधर से और एक इधर से घटता रहेगा हमारा। देखिए फिर उनको आगे लाकर ये फंदे बुनने हैं हमने, बीच के उल्टे बुनने हैं सब।
बस ये वाला और दिखा रही हूँ मैं आपको घटाकर, उसके बाद मैं आपको जब आखिरी रह जाएगा तब दिखाऊंगी। हर बार सीधी सिलाई पर इसी तरह से ही घटता जाएगा। एक फंदा इधर से लेंगे, एक इधर से, चार सेंटर है, चारों पर इसी तरह से करना है। देखिए आया सेंटर वाला फंदा हमारा बीच का, तो उनको पीछे पहुंचाई, इसको बिना बुना इस पर लिया, इसे किसी दूसरी सिलाई में ले लोगे आसानी के लिए कि ये निकले नहीं। एक फंदा इधर से इस सिलाई पर उतारा, इसे इस पर डाला और दोनों फंदों को इससे आगे कर लेंगे, एक दो। अब देखिए ये तीनों एक साथ लिए नीचे से और इनको बुन दिया। अब ये फंदे हमारे यहाँ पर घटते जाएंगे, एक इधर से घटेगा और एक इधर से, दो दो फंदे एक साथ घट जाएंगे। ये बुनने तीन है लेकिन एक इधर से घट रहा है, एक इधर से। देखिए फिर ये सेंटर आया है, इस फंदे को बिना बुना इस पर लिया, एक मेन फंदा इस सिलाई पर और एक फंदा इधर से लिया, इसको पहले डाला और दो फंदे ये इससे आगे कर लेने हैं। तीनों को एक साथ लेंगे सीधा। देखिए अब आगे उनको लिया, अब ये और उल्टे फंदे हैं हमारे। देखिए फिर सेंटर वाला फंदा आया, एक बिना बुना उतारा, मेन फंदा इस सिलाई पर लिया, एक इधर से लिया, इसे यहाँ पहले डाला, दोनों को इससे आगे कर देंगे। देखिए ये आने लगी हमारी फली, उनको आगे लिया, फिर ये उल्टे फंदे हैं। चलिए अब मैं सब फंदे घटा लूँ तब मैं आपको दिखाऊंगी जब लास्ट का फंदा रह जाएगा एक, वरना वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी अगर मैं ये दिखाती रहूँगी। बस हर सीधी सिलाई पर आपने इसी तरह से एक इधर से लेना है, एक इधर से, इस बीच के फंदे के साथ घटा देना है। अब जब ये लास्ट का एक फंदा इधर रह जाएगा साइड के फंदों में से, तब मैं आपको दिखाऊंगी। अब देखिए गाइज हमारे ये फंदे बचे हैं, देखिए इस तरह से बनकर आया है, जैसे ये इस वाले में आया था इस कैप में। ये चार सेंटर हैं, एक दो तीन चार। अब इन लास्ट के फंदों को भी हम उसी तरह से घटाते जाएंगे। ये शुरू में हमारा अब एक फंदा बचा है, तो इस फंदे को भी हम बिना बुना उतारेंगे इस सिलाई पर। इस फंदे को उसी तरह से लेना है जिस तरह से ये वाला फंदे शुरू में हमने लिया था। एक फंदा अब इधर से ले लेंगे हम। बस इसी तरह से हमने ये सारे फंदे कंप्लीट करने हैं जितने हमारे फंदे बचते हैं।
ये देखिए अब हमारा स्टार्ट के फंदे ख़त्म हो चुके हैं। अब एक फंदा ये इधर से लेंगे और एक इधर से लेंगे। इस फंदे को उतारा, ये बीच में है हमारा फंदा। एक फंदा हमने ये लिया इधर से। बीच में हमारे दो दो फंदे बचते हैं। जब एक इधर एक एक फंदा बचता है तब हमने एक इधर से लेना है फंदा और एक इधर से। अब देखिए ये वाला फंदा फिर हमने ये वाला लिया इस सिलाई पर, एक फंदा हमने ये इधर लिया है, उतारा है। ये ये वाला इधर ले लेंगे, इसे नीचे लेंगे सिलाई पर और ये दोनों फंदे इधर डालेंगे। अब सिर्फ हमारे ये सेंटर सेंटर के फंदे बचेंगे लास्ट में। देखिए देखिए अब ये फंदे हमारे लास्ट के चार फंदे बचे हैं। उल्टी सिलाई को हम उल्टा ही कंप्लीट कर देंगे। अभी हमारे सेंटर के चार फंदे हैं, इनको दो दो लेकर घटाएंगे। दो को लिया, फिर दो को लिया। अब हमारे ये दो फंदे बचे हैं यहाँ पर, इन दोनों को फिर उल्टा बुन देंगे। अब देखिए हमारे ये दो फंदे बचे हैं बिल्कुल। अब इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेकर यहाँ पर बंद कर देंगे। ये हमारा कंप्लीट हुआ ये वाला जो हिस्सा है, इसमें फंदा लगाया। ये देखिए ये वाला हिस्सा हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसका ये वाला पोर्शन बुनना है। ये जो तिकोना यहाँ पर लग कर आएगा, ये बनकर जिससे ये noori scarf बनेगा, ये इस तरह से इसका ये आता है जुड़कर इसमें। अब हम मैं इसके इस स्टेप के में सात फंदे डालूंगी। आप चाहें तो आठ डाल लें, ज़्यादा चौड़ा बनाना चाहें, जितना चौड़ा आप बनाना चाहें ये आपकी चॉइस पर है। अब मैं इसके फंदे डालूँ इस स्टेप के, उसके बाद मैं दिखाती हूँ। देखिए आठ ही फंदे डाल लिए हैं मैंने। आठ फंदों का ये मैं स्टेप बनाना शुरू करूँगी। दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुना जाएगा। स्टेप कितना लंबा रखना है यह आपकी चॉइस होगी, जितना लंबा मैं रखूँगी वो आपको मैं दिखा दूँगी।
चलिए अब मैं इस स्टेप को बना लूँ तब मैं आपको दिखाऊंगी। ये स्टेप दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुना जाएगा। जब ये स्टेप मेरा कंप्लीट हो जाएगा तब और हिस्सा मैं आपको दिखाऊंगी कि ये और हिस्सा हमारा किस तरह से बनेगा। देखिए गाइस, ये स्टेप मैंने बना लिया है। देखिए मैं नाप कर दिखा दूँ आपको ये कितने इंच का मैंने बनाया है। चौदह इंच का मैंने ये स्टेप बनाया है। स्टेप की भी आपकी चॉइस पर है, आप चाहे बड़ा थोड़ा रखना चाहें या फिर छोटा रखना चाहें, वो आपकी चॉइस पर है। अब देखिए गाइस, ये हमारी हम सीधी साइड जो है इसको मानते हैं, ये जो है नीचे यहाँ पर, तो हमारा ये सीधा हिस्सा है। इसमें सलाइयाँ तो दोनों तरफ से उल्टी उल्टी रहेंगी, लेकिन इसको सीधा मानकर हम ये हिस्सा सीधा रख रहे हैं। अब देखिए क्या करना है हमें। देखिए एक बार इस फंदे को हमने बुना, फिर दोबारा से इस फंदे को हम बुनेंगे। अब हम ये फंदा हर सीधी साइड को बढ़ाते जाएंगे, उल्टे पर हमने नहीं बढ़ाना है। देखिए ये हमारा फंदा बढ़ गया। थोड़ा सा मैं आपको दिखाई देती हूँ। देखिए ये हमारी सीधी साइड हो गई है। सिर्फ सीधी पर ये फंदा हमारा बढ़ना है, उल्टी पर हम नहीं बढ़ाएंगे। और फर्स्ट फंदे को आप बिना बुना ही उतारें तो बहुत अच्छा स्मूथ सी ये साइड जो है ये बहुत स्मूथ आएगी, वरना ये कटी कटी आती है। ये देखिए उल्टी सिलाई हमने बुन दी है। अब फिर से हमारी राइट साइड आई है, तो अब फिर इसमें हम फंदा बढ़ाएंगे। यहाँ पर देखिए एक फंदा बुना हमने, इस फंदे को हम निकालेंगे नहीं, फिर दोबारा से ही इस फंदे को इस तरह से लेकर हम बुन देंगे। ये देखिए दो फंदे हमारे बन गए। इसी तरह से अब ये हम सीधी सिलाई पर अपनी फंदा बढ़ाते जाएंगे और उल्टी सिलाई को हमने बिना कुछ किए ही बस ये फंदे उल्टे बुनाई कर देने हैं। देखिए हमारी उल्टी सिलाई भी कंप्लीट हुई। फिर से हमारा ये सीधा आया है। फिर से हम उसी तरह एक फंदा बुनेंगे और फिर दोबारा से ही इस फंदे को बुनेंगे, निकालेंगे नहीं। इस दोबारा इस फंदे को यहाँ से लेकर इसको हम बुनाई कर देंगे। देखिए बस अब इसी तरह से ये फंदे बढ़ते रहेंगे। ये फंदे हमें जब तक बढ़ाने हैं, मैं आपको दिखाई देती हूँ कब तक ये फंदे बढ़ेंगे।
ये देखिए काफ़ी सारे फंदे इसमें बढ़ाने होते हैं हमें। ये इसकी यहाँ पर चोंच सी बनेगी। फिर अब ये फंदे आपने इतने बढ़ाने हैं कि जब आप ये फंदे आपके बढ़ते जाएं तो आपने इस कैप का ये किनारा पकड़कर यहाँ से जहाँ स्टेप ख़त्म हुआ और फंदे हमारे बढ़ने शुरू हुए हैं, इस हिस्से को इस तरह से आप नाप लेंगे, इस तरह से नापते जाएंगे। और देखिए जहाँ पर ये चोंच इसकी आएगी इतनी, ये वाला हिस्सा जहाँ पर इसका आएगा, ये यहाँ तक ही हमने इसके फंदे बढ़ाते जाना है। टोपे के हिसाब से ही आपने नापते जाना है और फंदे बढ़ाते जाना है। और मैं आपको इंच से बता दूंगी कितने इंच का हमारा ये बना है। पहले मैं ये पूरा रेडी कर लूँ जब मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए गाइस, जब आपका ये कैप रेडी हो जाए तो आपने इंची टेप से इस कैप को नाप लेना है। यहाँ से जहाँ लास्ट के दो फंदे हमने यहाँ आखिर में घटाए थे, इससे यहाँ तक नाप कर आपने ये नाप लेना है। देखिए नौ इंच ये आ रहा है। जितना ये हिस्सा हमारा आता है उतना ही हिस्सा आप ये पिछले पोर्शन का बनाएंगे। देखिए ये मैंने रेडी कर लिया है, ये भी करीब नौ इंच का हमारा बना है। जहाँ से हम ये ये फंदे बढ़ाने शुरू किए थे उस तक हमने ये नौ इंच का बना लिया है। अब देखिए इसमें क्या करना है, जिस तरह से हमने फंदे बढ़ाए थे इधर साइड से बढ़ाते गए थे, अब दूसरी साइड को ये फंदे हर सीधी साइड पर घटते जाएंगे, उल्टी सिलाई पर नहीं घटेंगे, सिर्फ सीधी सिलाई पर। देखिए यहाँ हमारे कंप्लीट हो गए हैं, तो दो फंदे हम एक साथ लेंगे और एक फंदा इसमें से हमारा देखिए घट गया। अब पूरे सिलाई को हम बुनाई कर लेंगे। ये पूरी बुनाई कर लूँ मैं, इसके बाद उल्टी सिलाई और पूरी बुनाई कर लूँ, उसके बाद मैं आपको दोबारा दिखाऊंगी। देखिए मैंने ये उल्टी सिलाई भी कंप्लीट कर दी। हर सीधी सिलाई पर अब हमें ये सीधी साइड पर एक एक फंदा घटाते जाना है और तब तक घटाना है जब तक हमारे आठ फंदे ना रह जाएं। बस मैं अब आपको आपको और नहीं दिखाऊंगी। जब ये आठ फंदे रह जाएंगे तब आपने ये स्टेप शुरू कर देना है। आठ फंदों का स्टेप रखा था ये हमने, स्टेप इतना बना लेना है जितना ये हमारा एक स्टेप इस साइड का बना था। जब आठ फंदे रह जाएं रोक कर बस स्टेप शुरू कर दें आप। देखिए स्टेप के मैंने आठ फंदे रखे थे और ये बढ़ते बढ़ते पैंतालीस फंदे हो गए थे। अब बस मैं आपको और कुछ नहीं दिखाऊंगी, सिलाई करके ही दिखाऊंगी किस तरह से ये कैप सिलेगा। जब आठ फंदे आपके रह जाएं तो आपने स्टेप शुरू कर देना है और दूसरी साइड के बराबर ही स्टेप को बना लेना है। चलिए अब मैं पूरा ये तैयार कर लूँ, स्टेप बना लूँ इसका, ये सब फंदे घटा लूँ। आठ फंदे छोड़ने हैं, आठ पर हमें स्टेप बनाना है। ये गाइज हमारा ये पोर्शन रेडी हो चुका है। अब हमें इसकी सिलाई करनी है। स्टेप भी हमारे दोनों बन चुके हैं। अब देखिए इसकी सिलाई हमें करनी है तो हमने ये वाला हिस्सा यहाँ से लेंगे हम इस किनारे पर, यहाँ पर जहाँ से हमने ये फंदे बढ़ाने शुरू किए थे यहाँ से लेंगे और एक एक फंदा लेंगे साथ में, एक ये वाला लेंगे, एक ये लेंगे।
इस तरह से लेकर इसकी सिलाई करना शुरू करेंगे। दोनों सीधी सीधी साइड हमने अंदर कर दी हैं। इसको इस तरह से सीते जाएंगे। एक फंदा इधर से लेंगे और एक फंदा इधर से लेंगे। बहुत आराम से इसको सीना है, बहुत सफाई से। ठीक है, मैं इसको यहाँ तक सी लूँ सी सी लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ तक सी लाऊँ। ठीक है, मैंने यहाँ तक सी लिया। इसकी चोंच को भी यहाँ से इस तरह से यहाँ पर मिलाकर रखना है। बहुत ही खूबसूरत ये कैप लगता है। वो ये बॉयज़ को, गर्ल्स को, किसी को भी आप पहना सकते हैं। सर्दियों में वुमेन्स भी इसको काफ़ी पहनती हैं। देखिए यहाँ तक तो सिल गया। अब इसी तरह से हम इसको इधर से भी सीते लाएंगे। इसको मैं सी लूँ थोड़ा, यहाँ तक ले आऊँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। बस अब ये इसको यहाँ से ऐसे लाना है। देखिए इस किनारों को यहाँ पर आपने बहुत अच्छी तरह से पक्का कर देना है। ये जो किनारा है, देखिए ये हमारा noori scarf रेडी हो चुका है। बहुत ही प्यारा ये लगता है, बहुत ही खूबसूरत इसका लुक आता है। तो ये गाइस, अगर आपको मेरा डिज़ाइन और ये noori scarf पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और आप मुझे कमेंट्स भी करें कैसा लगा आपको मेरा ये डिज़ाइन। मेरी नेक्स्ट वीडियो आने तक thanks.